एक जून से तेरह जून 2023 की महत्वपूर्ण खबरें। एक जून को विश्व दुग्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार की जो थीम है एंजॉय डेयरी। तीन जून को विश्व साइकिल दिवस, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। 1973 से इसको मनाने की शुरुआत हुई थी। इस बार की जो थीम है सॉल्यूशंस टू प्लास्टिक पोल्यूशन, इस बार की जो थीम है। आठ जून को विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। 2009 से इसको मनाने की शुरुआत की गई थी। 10 जून को विश्व नेत्रदान दिवस, 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस आई एल ओ के द्वारा, जो विश्व इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है, उसके द्वारा 2002 में इसकी घोषणा की गई थी। 2003 में पहली बार मनाया गया था। Nitin Agarwal border security force के बीएसएफ के डीजी बने हैं नए, नितिन अग्रवाल। आईआईटी मद्रास, इसने सौर ऊर्जा का उपयोग कर समुद्री जल से हाइड्रोजन उत्पन्न किया। अभी पूछेगा प्रश्न कि हाल ही में किस संस्थान ने सौर ऊर्जा का उपयोग करके समुद्री जल से हाइड्रोजन उत्पन्न किया है? आईआईटी मद्रास ने। अमित अग्रवाल, ये कौन है? भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई के नए सीईओ बने हैं। ये अमित अग्रवाल हैं। नितिन अग्रवाल बीएसएफ के डीजी बने हैं। अमित अग्रवाल यूआईडीएआई के नए सीईओ बने हैं। सुबा सुबोध कुमार सिंह ये राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए के महानिदेशक बने हैं नए। बोल घाटी द्वीप, देखिए इस तरह के प्रश्न करंट में चर्चा में रहते हैं और पूछ लिए जाते हैं जीके की तरह। तो बोल घाटी द्वीप कहाँ पर है जो हाल ही में चर्चा में है? केरल में स्थित है। जी ट्वेंटी संबंधी फ्रेमवर्क बैठक यहाँ पर आयोजित हुई है, इसलिए चर्चा में आया है। भारत ने दक्षिण कोरिया को हराकर पहली बार महिला hockey junior Asia cup tournament जीत लिया। पहली बार किसको? कोरिया को हरा करके। वित्तीय वर्ष 2023 संबंधी जो आंकड़ा आया है उसके अनुसार भारत में यूएई चौथा सबसे बड़ा निवेशक बन गया है, निवेश करने वाला भारत में। जो प्रथम तीन है देश भारत में निवेश करने वाले, सबसे ज्यादा सिंगापुर निवेश करता है सत्रह दशमलव दो बिलियन डॉलर का। दूसरे स्थान पे मॉरिशस है 6.1 बिलियन डॉलर। फिर तीसरे स्थान पे यूएसए है 6 बिलियन डॉलर का। तो सिंगापुर बहुत आगे है इनसे।
चौथे स्थान पे यूएई हो गया है। फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट जो अभी हाल ही में संपन्न हुआ, पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीत लिया। तीसरी बार ये खिताब इन्होंने जीता, सर्बिया के खिलाड़ी हैं। कैस्पर रूड को इन्होंने हराया फाइनल में। महिला एकल का खिताब ईगा स्वेटेक ने जीता, पोलैंड की महिला खिलाड़ी हैं। इन्होंने कैरोलिना मुचोवा को हरा करके खिताब जीता। नोट करने वाली बात है कि नोवाक जोकोविच का ये तेईसवां ग्रैंड स्लैम है, जो कि सबसे ज़्यादा है। एक रिकॉर्ड इन्होंने बना लिया, राफेल नडाल को पीछे छोड़ दिया। और ये इसके साथ ही पहले खिलाड़ी बन गए हैं जो चारों ग्रैंड स्लैम में तीन से अधिक बार या कम से कम तीन बार जिन्होंने खिताब जीता है। तो पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं ये। इस वर्ष जो शुरुआत में ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ, वो भी इन्होंने ही जीता था। अभी बचे हुए दो और टूर्नामेंट हैं, यूएस ओपन और विंबलडन ओपन। उसमें भी अगर जीत जाते हैं तो पहले खिलाड़ी हो जाएँगे जिन्होंने एक वर्ष में चारों ग्रैंड स्लैम जीत लिया है। आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का दूसरा संस्करण हाल ही में आयोजित हुआ। पहला संस्करण न्यूजीलैंड और भारत के बीच हुआ था, उसमें न्यूजीलैंड विजेता रहा था, भारत उप विजेता रहा था। इस बार भी कमोवेश वही हाल रहा। ऑस्ट्रेलिया और भारत के मध्य फाइनल खेला गया। इंग्लैंड में ये खेल आयोजित हुए ओवल मैदान में। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर पहली बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। हालाँकि ये दूसरा ही संस्करण था इसका विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का। इसके साथ ही तीनों प्रारूपों टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट तीनों में विश्व चैंपियन बनने वाली पहली टीम हो गई ऑस्ट्रेलिया। बिपरजॉय चक्रवात ये बांग्लादेश द्वारा नाम दिया गया है। अरब सागर में ये उत्पन्न हुआ है, जिसके कारण काफी इस समय चर्चा में है यह। डिजिटल भुगतान के मामले में इस वर्ष भारत पहले स्थान पे है, दूसरे स्थान पे ब्राजील, तीसरे पे चीन, चौथे पे थाईलैंड, पांचवें पे दक्षिण कोरिया। तो पांचों के याद रखिएगा। शक्ति क्या है? एक योजना है। कर्नाटक में कर्नाटक में महिलाओं के लिए मुफ्त बस यात्रा के लिए योजना चलाई गई है, नाम रखा गया है शक्ति योजना। अटलांटिक डिक्लेरेशन किससे संबंधित है पूछेगा तो संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम के मध्य आर्थिक समझौता है अटलांटिक डिक्लेरेशन। हाल ही में यह समझौता संपन्न हुआ। गौला नदी कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित नदी है, हाल ही में चर्चा में रही खनन के कारण। यहाँ पे खनन गतिविधियों को मंजूरी दी गई है, इसलिए चर्चा में आई। उत्तर प्रदेश में 2017 से 2021 के मध्य के सभी ट्रैफिक चालान रद्द कर दिए गए हैं। तो पूछेगा किस प्रदेश ने हाल ही में 2017 से 2021 के मध्य के सभी ट्रैफिक चालान, सभी गाड़ियाँ, सभी कोई भी किस्म हो गाड़ियों की, रद्द कर दिए गए हैं, तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा।
भारत 27 वर्ष बाद मिस वर्ल्ड की मेजबानी करेगा। नवंबर 2023 में ये आयोजन होगा। उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार भारत में आयोजन हुआ था। इसके बाद अब यह दूसरा मौका है, 27 वर्ष बाद मिस वर्ल्ड की मेजबानी भारत कर रहा है। नंद बाबा दुग्ध मिशन ये उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। एक हजार करोड़ रुपए की लागत से इस योजना को मंजूरी दी गई है। मौद्रिक नीति समिति ने हाल ही में रेपो रेट्स में कोई भी परिवर्तन नहीं करने की घोषणा की है। रेपो रेट 6.5 परसेंट पर बरकरार है। स्थायी जमा सुविधा 6.25 परसेंट पर बरकरार है और बैंक दर 6.75 परसेंट पर बरकरार है। मर्सर का cost of living survey report जारी हुआ है, जिसके अनुसार दुनिया के रहने योग्य सबसे महंगे शहर जो हैं, पहले स्थान पे हांगकांग, दूसरा सिंगापुर, तीसरा ज्यूरिख है। भारत का जो सबसे महंगा शहर है मुंबई है, इस लिस्ट में एक सौ सैंतालीसवें स्थान पे है। भारत का दूसरा सबसे महंगा शहर दिल्ली है, जो कि इस लिस्ट में एक सौ उनहत्तरवें स्थान पे है। गीतांजलि अय्यर ये दूरदर्शन की पूर्व समाचार एंकर हैं, इनका हाल ही में देहावसान हो गया, चर्चा में रही काफी। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023 का पांचवां संस्करण केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी हो गया। बड़े राज्यों में केरल पहले स्थान पे, दूसरे पे पंजाब और तीसरे पे तमिलनाडु रहा। छोटे राज्यों में गोवा पहले स्थान पे, दूसरे स्थान पे मणिपुर, सिक्किम तीसरे स्थान पे रहा। वहीं केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर पहले स्थान पे रहा। उत्तर प्रदेश की बात करें तो इस वर्ष पांचवें पायदान पर उत्तर प्रदेश पहुंच गया है। इस सूचकांक में बड़े राज्यों की श्रेणी में है। पिछले वर्ष उत्तर प्रदेश आठवें स्थान पे था। व्यसन मुक्त अमृत काल अभियान ये किसने शुरू किया है ये पूछ सकता है, तो एनसीपीसीआर ने शुरू किया है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने व्यसन मुक्त अमृत काल अभियान शुरू किया है। सुधा वायु क्या है? ये पश्चिम बंगाल की सरकार द्वारा कोलकाता में एयर प्यूरीफायर बसें शुरू करने वाली योजना है। आईआईटी दिल्ली के द्वारा इन बसों को पायलट आधार पर शुरू किया गया है। फतह क्या है? ईरान की पहली स्वदेशी हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल है। इसकी मारक क्षमता 1400 किलोमीटर तक है। ईरान की पहली स्वदेशी हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल है, नाम है फतेह। एल्डर लाइन चौदह पाँच सौ सड़सठ या एल्डर लाइन ये क्या है? उत्तर प्रदेश समाज कल्याण विभाग द्वारा शुरू की गई योजना है। इसके अंतर्गत बेघर बुजुर्गों को आश्रय दिया जाएगा।
यूएनएससी में पाँच अस्थायी सदस्य चुन लिए गए हैं जो 1 जनवरी 2024 से अपना कार्यकाल संभालेंगे। कौन-कौन? Algeria, Guyana, Sierra Leone, Slovenia और दक्षिण कोरिया। ध्यातव्य है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कुल 15 सदस्य हैं, जिसमें पाँच स्थायी सदस्य हैं और 10 अस्थायी सदस्य हैं। ये 10 अस्थायी सदस्य दो वर्ष के कार्यकाल के लिए चयनित किए जाते हैं संयुक्त राष्ट्र की महासभा के द्वारा। इन 10 सदस्यों में पाँच सदस्य प्रति वर्ष कार्यकाल इनका समाप्त होता है। दो वर्ष का कार्यकाल होता है और प्रतिवर्ष पांच पाँच नए सदस्य आते हैं और पाँच सदस्य कार्यमुक्त होते हैं। कखोवका बाँध अभी हाल ही में चर्चा में रहा। यूक्रेन में स्थित बाँध है, निप्रो नदी पे यह स्थित है, खुरासान प्रांत में। इसके ढहने के कारण यहाँ के लोग काफी मात्रा में विस्थापित हुए, इसलिए चर्चा में आया। श्रीलंका या पूछेगा कौन सा देश 2030 तक भारत के साथ ग्रिड के माध्यम से ऊर्जा को एकीकृत करेगा, तो श्रीलंका। एकीकृत हो जाएँगे यहाँ के ग्रिड और श्रीलंका के जो ग्रिड हैं, तो पावर ट्रांसफॉर्मेशन इससे श्रीलंका में यथोचित रूप से हो पाएगा। अजय टू योगी आदित्यनाथ ये पुस्तक है, शांतनु गुप्ता की पुस्तक है ये। शांतनु गुप्ता ने एक और पुस्तक लिखी थी योगी आदित्यनाथ के ऊपर, ये दूसरी पुस्तक है अजय टू योगी आदित्यनाथ। कोई और बता सकता है अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकें कि जो पहली पुस्तक थी शांतनु गुप्ता ने जो लिखी थी काफ़ी फेमस थी, जिसके बारे में काफ़ी बहस भी हुई थी एक बार विधानसभा में, तो वो पहली पुस्तक कौन सी थी? सात जून विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2019 से एफ ए ओ के द्वारा इसकी शुरुआत हुई थी मनाने की। 2023 की जो थीम है फूड स्टैंडर्ड्स सेव लाइव्स। अंतर्दृष्टि क्या है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी वित्तीय समावेशन डैशबोर्ड है, इसका नाम है अंतर्दृष्टि। एकता क्या है? तो भारत मालदीव नौसैन्य अभ्यास है, इसका नाम है एकता। भारत और मालदीव के मध्य नौसैन्य अभ्यास है। महाराष्ट्र ने एशिया की सबसे बड़ी क्लस्टर विकास योजना का शुभारंभ किया। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। अमृत धरोहर और मिष्टी, ये दोनों योजनाएँ जिसकी की घोषणा बजट में भी हुई थी, ये किससे संबंधित है पूछ सकता है, तो आर्द्र भूमि और मैंग्रोव संरक्षण के लिए केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई ये दोनों योजनाएँ हैं। एम वी एम्प्रेस, ये भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत है जिसको चेन्नई से श्रीलंका रवाना किया गया। सिंगापुर में शांगरी ला डायलॉग हुआ। इसके इतर दुनिया के गुप्तचर प्रमुखों की या गुप्तचर एजेंसी, एजेंसी के जो प्रमुख हैं उनकी गुप्त बैठक का भी आयोजन हुआ।
भारत से रा प्रमुख सामंत गोयल ने भी इसमें हिस्सा लिया। कहाँ हुआ? सिंगापुर में। आठवां एनआईआरएफ रैंकिंग, राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क घोषित हो गया 2023 के लिए। ये आठवां संस्करण है। समग्र श्रेणी में आईआईटी मद्रास पुनः पहले स्थान पर रहा, आईआईएससी बेंगलोर दूसरे स्थान पे, तीसरे स्थान पे आईआईटी दिल्ली। विश्वविद्यालय की श्रेणी में आईआईएससी बेंगलुरु पुनः पहले स्थान पे है। अजय बंगा विश्व बैंक के अध्यक्ष पद इन्होंने इसको धारण कर लिया है। बहुत पहले अमेरिकी राष्ट्रपति के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी और यह पद प्राप्त करने वाले पहले भारतीय अमेरिकी बन गए हैं और कुल चौदहवें ये विश्व बैंक के अध्यक्ष बने हैं। 2016 में इनको पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है भारत से। ये एक महत्वपूर्ण फैक्ट है जो पूछ सकता है। ये मास्टर कार्ड के सीईओ और चेयरमैन थे पहले। मुथमिज सेल्वी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली तमिलनाडु की पहली महिला है मुथमिज सेल्वी। संयुक्त अरब अमीरात 2025 में विश्व संरक्षण कांग्रेस का आयोजन करेगा, मेजबानी करेगा। इसने मेजबानी के लिए जो प्रतिस्पर्धा थी वो जीत ली है। ये आयोजन अबू धाबी में होगा, यूएई में। जूनियर हॉकी एशिया कप पुरुषों का जो प्रतिस्पर्धा है ओमान में आयोजित हुआ। भारत ने पाकिस्तान को हराकर सर्वाधिक अर्थात चौथी बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। संयुक्त अरब अमीरात डॉक्टर अब्दुल्ला मदौस, डॉक्टर अब्दुल्ला मदोस, अगर देखिए किसी संस्थान का जब प्रमुख बनता है, बड़े संस्थान का, तो पूछा जाता है कहाँ का है। अक्सर पीसीएस में इस तरह के प्रश्न आते हैं। तो डॉक्टर अब्दुल्ला मंदौस ये यूएई के हैं, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष बने हैं चार वर्ष के लिए। तो यूएई को विश्व मौसम विज्ञान संगठन की अध्यक्षता मिल गई है एक प्रकार से, ये प्रश्न आ सकता है। सिगरेट पर स्वास्थ्य चेतावनी लिखने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? कनाडा। अभी क्या है, सिगरेट के पैकेट पे नहीं, सिगरेट पर स्वास्थ्य चेतावनी लिखने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है कनाडा। चोलिमा वन क्या है? उत्तर कोरिया का पहला सैन्य जासूसी उपग्रह है, जो जो कि असफल हो गया। अभी प्रक्षेपण किया इसका लेकिन असफल हो गया, लेकिन पूछ सकता है चोलिमा वन। जांजीबार तंजानिया, आईआईटी का जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, इसका पहला विदेशी कैंपस यहाँ पर खोला जाएगा जांजीबार में। ये कैंपस आईआईटी मद्रास के नाम से खोला जाएगा। इसके अलावा दो अन्य स्थान हैं जहाँ पे आईआईटी के कैंपस होंगे विदेश में। कहाँ कहाँ? अबू धाबी यूएई में और कुआलालंपुर मलेशिया में।
आईपीएल 2023 जो कि सोलहवां संस्करण था आईपीएल का, इसमें चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस को हराकर फाइनल में पांचवीं बार ये टूर्नामेंट जीत लिया। इसके साथ ही मुंबई इंडियन के सर्वाधिक बार अर्थात पाँच बार के टूर्नामेंट विजेता बनने की बराबरी इसने कर ली। Player of the season Shubman Gill रहे, सर्वाधिक रन इन्होंने बनाए 890 रन। इसी के लिए इन्होंने ऑरेंज कैप भी जीता सर्वाधिक रन बनाने का। वहीं पर्पल कैप सर्वाधिक विकेट के लिए दिया जाता है, मोहम्मद शमी ने जीता, कुल 28 विकेट इन्होंने लिए थे। ये दोनों ही खिलाड़ी गुजरात टाइटन से संबंधित हैं। 28 मई 2023 डेट याद रखिएगा, किस डेट को प्रधानमंत्री ने नई संसद भवन का उद्घाटन किया, जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाया गया है। इसके वास्तुकार कौन है ये पूछ सकता है, तो विमल पटेल इसके वास्तुकार हैं। बाकी चर्चा मुख्य परीक्षा के डिस्कशन में करेंगे इसके बारे में। तो एक से तेरह जून तक का जो करंट अफेयर्स आज तक का छूट गया था वो इस वीडियो में समाहित है। कल से परीक्षा खबरी डेली करंट अफेयर्स आप लोग जरूर देखिए। जो कुछ प्रश्न अगर छूट गए होंगे करंट के तो देखकर उसमें जोड़ दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।